नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल First Ever First में दोस्तों, जैसे कि आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि हम आपको बताते हैं कुछ ऐसा अविश्कारों के बारे में जिनके आने से पुरी दुनिया को एक नई राह मिली और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे World's First Ever Watch यानि कि दुनिया की सबसे पहली घड़ी के बारे में तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं तो दोस्तों, आज के दौर में हम इंसान समयगे कतकुतली बन चुके हैं और हम अपने सारे काम टाइम पर करना चाहते हैं जैसे कि टाइम पर सोना, टाइम पर जागना, टाइम पर खाना और टाइम पर ओफिस जाना और इन सब के लिए हम घड़ी या मोबाइल का इस्तमाल करके बड़ी ही आसानी से टाइम का पता लगा लेते हैं लेकिन दोस्तों पहले के समय में जब घड़ी का आविश्का नहीं हुआ था तब सूरज और तारों की चाल और समूद्र में आने वाले जोहर बाटे से टाइम का पता लगाया जाता था लेकिन बदलते मौसमों के चलते ये टेकनिक स्ठीक से काम नहीं कर पाती थी और सही टाइम का पता करना मुश्किल हो जाता था और यही वो समय था जब दुनिया को जरूरत थी एक ऐसे इंवेंशन की जो टाइम को एक्कुरिजी के साथ बता सके बस तो फिर क्या था लग गए दुनिया के बड़े से बड़े मेथेमेडिस्टिस और सैंटिस्ट इस समस्य का हल निकालने लेकिन दोस्तो इस रेस में बाजी मारी जर्मनी के एक लॉक्स्मीद और क्लॉकमेकर मिस्टर पीटर हैनलेन ने जब उन्होंने सन 1505 में दुनिया की सबसे पहली वाच बनाई जिसका नाम पॉमेंडर रखा गया और इसका आकार एक गुलाब दानी जैसा था दोस्तो ये वाच कॉपर से बनाई गई थी और इसकी कोटिंग बाहर से गोल्ड और अंदर सिल्वर से की गई थी बात करें इस वाच के बनावट की तो बाहर से वाच का डायमिटर 4.15 सेंटीमिटर और अंदर से 3.60 सेंटीमिटर था चूकि ये एक मेकेनिकल वाच थी तो इससे सुरू करने के लिए इसमें चाबी बरनी परती थी और एक बर चाबी भरने से इसमें 12 गंटों का टायम रिजर्व होता था साथ ही साथ इस गड़ी पर टोटल 12 नूप्स लगाये गए थे जो हरे गंटे को दर्शाते थे दोस्तो हेरान करने वाली बात तो ये है कि आज के समय में इस घड़ी की कूल कीमत तकरीबन 50-80 मिलियन डॉलर आकी गई है जो इससे आज के समय की वन अब दी मोस्ट एक्स्पेंसिव वाच बनाती है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में किसी और इनोवेटिव इन्वेंशन के साथ